सो, यहाँ पे crypto का बुल रन हो चुका है ख़त्म, हम सब लोग हो चुके हैं बर्बाद। ऑल्ट कॉइन्स जाएंगे ज़ीरो पे, बीटीसी जाएगा चालीस हज़ार पे। इस टाइप का माहौल एक मार्केट में है। सो, यहाँ पे ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ शेयर करूँगा मैं अपना एक्सपीरियंस, ठीक है। यहाँ कुछ टॉपिक्स हैं जो डिस्कस करेंगे, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट काफ़ी ज़्यादा काम की होगी। अब देखो, आप में से ज़्यादा लोग जो वीडियो देख रहे हैं ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो, ऐसा तो है नहीं कि बचे हुए हो मार्केट की कंडीशन से। एंड मोस्ट ऑफ लोगों का नुकसान ज़रूर होगा इस टाइम पे मार्केट में। नुकसान आपका स्पॉट में है तो उसकी रिकवरी बहुत ईजी है, बट कुछ लोग ऐसी गलती कर रहे हैं जहाँ पे रिकवरी हो ही नहीं पाएगी। उस चीज़ की भी हम बात करेंगे, इतनी डिप आई क्यों है जो मुझे दिखता है अक्रॉस द मार्केट, वो भी मैं आपको बताऊंगा, जो आप भी देख सकते हो काफ़ी सारी जगह। और वीडियो में बहुत सारे फैक्टर्स मैं बताने वाला हूँ, बताता हूँ कि कैसे ये पहली बार नहीं है, पैसे पूरे होते ही निकाल देने चाहिए कि नहीं निकाल देने चाहिए। ये पूरी एक प्योर एक्सपीरियंस वाली बात है, ठीक है। एक चीज़ मत करना मार्केट में जिसकी वजह से मार्केट गिरी भी है, ठीक है। यहाँ पे बताऊंगा बर्बाद कौन हुआ है, आप हुए हो कि नहीं हुए हो, फिर आप डिसाइड करना कि मार्केट ने आपको बर्बाद किया कि नहीं किया। यहाँ पे मैं आपको एनालिसिस दूंगा पास्ट ऑफ किंग कॉइन्स की, कि पास्ट में जिन लोगों ने hundred x, two hundred x बनाया उनकी जर्नी कैसी रही। So this is not the first time, okay. यहाँ पे आप देखोगे how to buy the dip, आपको अगर आपके पास फंड्स हैं तो डिप बाय एक्चुअली में कैसे करनी चाहिए, ठीक है। वर्स्ट केस सिनेरियो की बात करेंगे bitcoin की, is the bull run over. यहाँ पे बिल्कुल अनबायस्ड रिसर्च दूंगा मैं। कल मुझे काफ़ी सारे लोगों का मैसेज आया कि काफ़ी सारे यूट्यूबर 58 के को बोल रहे हैं, तो हम किसी को यहाँ पे चैलेंज नहीं करेंगे, हम एक अनबायस्ड रिसर्च करेंगे। देखो आई एम अ बुल, ठीक है, मैं तो फुल बुलिश हूँ मार्केट पे, अभी भी बुलिश हूँ। तो यहाँ पे 58 के आ सकता है कि नहीं आ सकता, टेक्निकल वे में हम देखने की कोशिश करेंगे, या फिर 58 के से भी नीचे एक लेवल आ सकता है, आएगा या नहीं आएगा वो समय बताएगा, बट चार्ट क्या बोलता है, पास्ट में क्या हुआ है और क्या फैक्टर्स हमें दिख रहे हैं जो 58 के के अराउंड है, वो हम डिस्कस यहाँ पे करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये जो मार्केट की कंडीशन है ये बहुत ज़्यादा बुलिश है एक आने वाली न्यूज़ के लिए। मुझे पता है अभी हमें नुकसान हो रहा है शॉर्ट टर्म में बहुत ज़्यादा, बट लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता है। कैसे हो सकता है समझाऊंगा। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के बारे में आपको समझाऊंगा। आज मैं बताऊंगा आपको कितना ग्रीड मार्केट में एक्चुअली बचा है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं is this the first time. तो भाई पहली बार नहीं हुआ ऐसा, सेम मेरे साथ हुआ था 2020 में, ठीक है। 2020 में कोविड में ऐसी ही कैपिचुलेशन थी, वहाँ पे तो बीटीसी भी काफ़ी गिर गया था, बट यहाँ पे सिर्फ ऑल्ट कॉइन्स में हुआ है कैपिचुलेशन, क्योंकि बीटीसी में बाइंग पावर बहुत ज़्यादा है इस टाइम पे। जो आप देखोगे ईटीएफ इशूअर्स के थ्रू, राइट। सो यहाँ पे मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है। मैंने क्या गलती करी थी, जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ कि एक चीज़ मत करना, ठीक है। मैंने क्या गलती करी थी, कैसे मेरा उड़ा था, मैं टू एक्स पर लॉन्ग कर रहा था, मार्केट को कर रहा था challenge all over the market. काफ़ी सारी वीडियोस ऐसी आई हैं कि मैं नाम नहीं लूँगा, आपको खुद पता होगा कौन क्या बोल रहा है, कि यहाँ से थ्री एक्स से शॉर्ट कर दो, लिमिट ऑर्डर्स लगा लो नीचे, ठीक है, और नीचे चले जाएगा, हमें लॉस कितना हो सकता है, प्रॉफिट कितना हो सकता है। अगर आप जब तक मार्केट को चैलेंज करते रहोगे टू थ्री वन एक्स से भी, तो मार्केट आपको पूरा खा जाएगी। ये मार्केट इसी तरीके से चलती है, मार्केट मेकर का चलता है यहाँ पे गेम, ठीक है। ये मत करो। आपने मुझे देखा होगा ट्विटर पे मैं बहुत सारे ट्रेड्स अपने डालता हूँ, फ्यूचर ट्रेड्स सेवेंटी सिक्स एक्स पे करता हूँ, फिफ्टी एक्स पे करता हूँ। लोग बोलते हैं अरे क्या गैम्बलिंग कर रहे हो भाई, टू एक्स पे ट्रेड करना गैम्बलिंग है, सेवेंटी सिक्स एक्स पे स्किल है, ठीक है। तो मैं जो सेवेंटी सिक्स एक्स पे करता हूँ जब ट्रेड, तो मैं चार्ट के सामने बैठा होता हूँ, मुझे एक्सपीरियंस है कई सालों का, मैं बहुत सारे टूल्स यूज़ करता हूँ, पेड टूल्स यूज़ करता हूँ, अपनी एक स्ट्रैटेजी बना के रखता हूँ, मिनिमम लॉस पे एग्जिट लेने का दम रखता हूँ, वेट नहीं करता हूँ, चार पाँच परसेंट दो परसेंट एग्जिट हो जाता हूँ लॉस पे और प्रॉफिट लेते हैं फिर हम बड़ा। तो ये हमारी स्ट्रैटेजी है, ठीक है। और इसी वजह से मार्केट आपको यहाँ पे गिरती दिखी है। जो हमने बात करी ना मार्केट क्यों गिरी, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे चैलेंजर्स अभी भी हैं। जो हाई लीवरेज वाले थे वो तो उड़ ही गए, पर जो हाई लीवरेज पे काम करते हैं लोग, जिनको असली में काम करना आता है, वो उड़ते नहीं है, उनका स्टॉप लॉस हिट होता है, फटाफट काम होता है। फिफ्टी एक्स पे सेवेंटी सिक्स एक्स पे जो काम कर रहा है वो एक दो घंटे की कैंडल थोड़ी देख रहा है, वो मिनटों की कैंडल में एंटर कर रहा है, मिनटों की कैंडल में एग्जिट कर रहा है, एंड ऑब्वियसली वहाँ पे वो फंड भी बहुत छोटा यूज़ कर रहा है अपने पोर्टफोलियो का, ठीक है ना। तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें तो आपको बहुत ज़्यादा सीखने की ज़रूरत है। बट आप यहाँ पे टू थ्री एक्स पे अगर कर रहे हो तो आपको फ़ायदा ही कितना होगा। आप टू एक्स पे किसी चीज़ को लॉन्ग कर रहे हो तो इससे अच्छा आप भाई स्पॉट में ही ले लो। अगर आप उस पर लॉन्ग टर्म में बुलिश हो तो क्या फ़र्क पड़ेगा अगर आप एक लाख कमाओ या दो लाख कमाओ, कमाने से फ़र्क पड़ेगा। ये मेरी आपको एक वार्निंग है जिसकी वजह से मार्केट यहाँ पे गिरी है। काफ़ी सारे लोगों में एक एक ट्रेड ये चल रहा है, मैं देख रहा हूँ काफ़ी दिन से ट्रेंड चल रहा है मार्केट में कि मेरे पास काफ़ी मैसेज भी आए कि लॉन्ग करके छोड़ देता हूँ, क्या होगा, यहाँ तक तो जाएगा नहीं, यहाँ तक तो जाएगा नहीं, सारे लेवल बीट कर दिया मार्केट ने, आपके सामने है सब कुछ। ये मैं काफ़ी टाइम से बोलता आ रहा हूँ अपनी वीडियोज़ में कि मत करना, ये टू एक्स से ज़्यादा रिस्की फिफ्टी एक्स नहीं है, फिफ्टी एक्स से ज़्यादा टू एक्स रिस्की है एक्चुअली में, क्योंकि आप फ्यूचर ट्रेड कर रहे हो, उसको होल्ड कर रहे हो, आप आप मार्केट को चैलेंज कर रहे हो, अपना डेटा आगे दे रहे हो मार्केट को कि ले भाई यहाँ मेरी लिक्विडेशन है, मार मेरी लिक्विडेशन, तो वो आपको लिक्विडेट कर देंगे। आप बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करोगे, बिना चार्ट सेटअप के ट्रेड करोगे, बिना किसी स्ट्रैटेजी के करोगे, रिस्क रिवॉर्ड नहीं समझोगे तो आपको नुकसान होगा ही होगा। बर्बाद कौन हुआ यहाँ पे? आप हुए बर्बाद, मैं नहीं हुआ बर्बाद। क्यों नहीं हुआ? ये मैंने एक दो, एक नहीं दो नहीं दस वीडियोस में बोला था कि crypto में अपना सेविंग भी नहीं, अपना एक्सपेंडिचर मनी लगाओ, जो आप खर्चा करते हो ना उसमें से लगाओ। crypto में अपनी ज़िंदगी को निर्भर मत करो। ये कई बार वीडियोस में बोला है, लोन लेके crypto में मत डालो। ये कई बार बोला है कि अपने पास फंड बैकअप में होना चाहिए, आपका एक सेविंग फंड, आपका एक मैं बोलूँगा कि जो जो इमरजेंसी फंड है वो अलग होना चाहिए। काफ़ी सारे लोगों ने अगर ये गलती कर रखी है कि सारा पैसा इस पर डाल के आप इसी पे निर्भर हो सिर्फ कि crypto ही आपकी ज़िंदगी बनाएगा, तो ऐसा नहीं होता। काम, मेहनत सब कुछ करना पड़ता है जीवन में, और ये एक सच है, ठीक है। ये आप अगर मेरी लर्निंग वीडियो देखोगे, फर्स्ट लर्निंग वीडियो, उसमें भी बहुत अच्छे से समझाया गया है। अभी थोड़े दिन पहले एक मैंने वीडियो डाली थी, यहाँ पे लिखा था कि crypto में मत घुसो, आपको बर्बाद कर देगी, वो ये सेम टॉपिक था और आज काफ़ी सारे लोग इसको फेस कर रहे होंगे।
तो आपको ये चीज़ कभी भी करनी नहीं थी, ठीक है। अब मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ past of king altcoins, how to buy the dip, BTC worst case scenario is the bull run over, unbiased 58 के नेक्स्ट, ये हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे एक बुलिश न्यूज़ की बात करेंगे जो आ रही है आगे, ठीक है, और यहाँ पे बात करेंगे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की, और यहाँ पे how much greed is left in the market. तो बुलिश न्यूज़ की बात पहले कर लेता हूँ, फिर मेन पार्ट पे चलेंगे वीडियो के। बुलिश न्यूज़ क्या है दोस्त, कि यहाँ पे इथीरियम की ईटीएफ की ट्रेडिंग चालू हो रही है। हमारी मार्केट ऐसी है जहाँ पे सेंटिमेंट्स लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा है, बहुत जल्दी फोमो और बहुत जल्दी फियर हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे फोमो में बहुत ज़्यादा लोग ऑल्ट्स को लॉन्ग करने वाले थे, बट अब ऐसा कुछ भी नहीं होता दिखेगा। तो एक काफ़ी बुलिश कैटलिस्ट हो सकता है इथीरियम का ईटीएफ ट्रेडिंग स्टार्ट होना। लास्ट में हमने देखा था, लास्ट टाइम जब bitcoin का ईटीएफ स्टार्ट हुआ था तो वहाँ बहुत ज़्यादा फोमो था, तो एक डिप आई थी, बट इस बार तो पहले ही डिप आ चुकी है, तो ज़रूरी नहीं है डिप पे डिप आए। इस बार ये भी हो सकता है कि यहाँ पे एक पंप आ जाए, एंड यहाँ जो मार्केट का सिनेरियो है, यहाँ जो फियर है, ये एक अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट है उसको पंप करने के लिए, उस इवेंट को अच्छे से पंप करने के लिए। वेल्स को यहाँ काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। तो यहाँ पे बात करते हैं बाकी चीज़ों की। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि जो भी एक, एक चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, फैक्ट्स पे बता रहा हूँ, कोई भी बात हवा में आपको नहीं करी जाएगी। इतने दिनों से मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ चीज़ें सिखाने की, अपने एक्सपीरियंस को बताने की। और जो गलती मैंने करी है 2020 में मार्केट छोड़ के, मैं तो लॉस में ही छोड़ दी थी भाई, क्योंकि बहुत ज़्यादा घबरा गया था मैं, है ना। और ये क्या हो गया, क्योंकि ओवरनाइट बहुत पैसा मेरा चला गया था, क्योंकि मैं चैलेंज कर रहा था मार्केट को। आप भी मत करो ये चैलेंज, और बर्बाद नहीं हुए हो आप अगर आपका crypto पोर्टफोलियो आपने प्लान करके लगाया था। ये सारी बातें हमने कर ली है। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। आज की वीडियो का लाइक टारगेट जो आपका मन करे वो कर देना, क्योंकि मन तो आपका करेगा नहीं लाइक करने का, मार्केट थोड़ी ऐसी चल रही है। बाकी नीचे दिए गए ट्विटर और टेलीग्राम का लिंक, वहाँ ज्वाइन करना ज़रूरी है। ट्विटर पे ज्वाइन करना ज़रूरी क्यों है, तो यहाँ पे मैं बहुत सारी बार ऐसे लेवल्स देता हूँ। मैं आपको बता रहा था कि सेवेंटी सिक्स एक्स पे मैं करता हूँ, लोग बोलते हैं अरे क्या करते रहते हो, क्यों करते हो। भाई मेरे को आता है करना, मैं करता हूँ, ठीक है ना। ये कितनी कैंडल है यहाँ पे, कितने मिनट का चार्ट है, ये कुछ भी नहीं है। थोड़ी देर में तो थो, थोड़ी सी देर में ही इन लेवल्स पे बाउंस आता है, मैं अपना ट्रेड करके निकल जाता हूँ, होल्ड थोड़ी करता हूँ। सुबह लेवल डाला था, ठीक है, सुबह लेवल डाला था, लेवल मिला, अगले 20 मिनट के अंदर ट्रेड मिला, ट्रेड खत्म, बाहर एग्जिट, 100% कमा लिया भाई। इस तरीके से मैं करता हूँ स्कैल्पिंग, ठीक है, ये स्कैल्पिंग है। और ये किसी को भी मैं यहाँ पे प्रमोट करता नहीं हूँ करने के लिए, आपको ये लेवल्स इसलिए देता हूँ ताकि आप गलत जगह पे शॉर्ट या लॉन्ग ना करो, आपको मेरे को नहीं कॉपी करना है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको समझना है ग्रीन लेवल के आसपास जनरली लोग क्या करते हैं, बॉटम पे लॉन्ग खोलते हैं। और ये जो ट्रेड्स मैं कर रहा हूँ, ये जो मैं बुलिश ट्रेड्स अपने डाल रहा हूँ, लॉन्ग कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि ये मार्केट मार्केट पे जो है वो रिवर्सल हो गया, छोटे टाइम फ्रेम के ट्रेड है, बाउंस मिला निकल गए, इस तरीके से हम काम करते हैं। To explain it to you. So यहाँ पे बात करते हैं पास्ट के किंग कॉइन की, which was सोलाना। सोलाना की जगह आप किसी भी ऑल्ट कॉइन को स्टडी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको 50, आप बोलोगे कि सोलाना सोलाना मत बोला करो हर बार, बट यहाँ पे सोलाना की प्राइस मूवमेंट सबसे अच्छी थी, चार्ट पे हमें ज़्यादा अच्छे से चीज़ें समझ आएंगी, इसलिए सोलाना दिखा रहा हूँ। आपको कोई और टॉप गेनर देखना है, कार्डानो देखना है, मैटिक देखना है, any one any any coin you like, आप उसको देख सकते हो जाके कि कैसा परफॉर्मेंस रहा था। अब सोलाना में हम एक चीज़ देखते हैं, यहाँ पे है कॉइन गेको का चार्ट, ठीक है। कॉइन गेको के चार्ट में आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे सोलाना जो है वो नाइन्टी फाइव सेंट्स पे लॉन्च हुआ और सीधा चला गया टू सिक्सटी डॉलर्स। तो ये तो बहुत अच्छे सुन, अच्छा लग रहा है सुन के कि 260 गुना हो गया था, बट ये कितना ईजी था 260 गुना, अब आपको मैं दिखाता हूँ। सो ये सोलाना के स्टार्टिंग डेज है, सोलाना लॉन्च हुआ, वीकली का चार्ट है, छप्पन परसेंट एक बार गिरा, सैंतालीस परसेंट एक बार गिरा, फोर्टी सेवन परसेंट, ठीक है, एंड यहाँ पे एक बार गिरा एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट गिर गया है यहाँ पे। ये सेम सिचुएशन में अभी हम यहाँ हैं दोस्त, ठीक है, हम यहाँ पे इस सेम सिचुएशन में बैठे हैं, ठीक है। यहाँ पे लोगों ने बोल दिया था सब खत्म, बियर मार्केट चालू और ओवर, और उसके बाद फिर एक पंप आया और उसके बाद फिर एक डंप आया 42% का। तो it is never a straight journey. इतना आसान होता अगर तो हर हर साइकिल में मल्टी मिलियनर्स बन के निकल जाते। आपको कई वीडियोस में बताया कि एक साइकिल का गेम ही नहीं है, दो दो तीन तीन साइकिल निकल जाती हैं सीखने में, समझने में। एंड ये साइकिल जो है वो सबसे मुश्किल है। दिस इज़ द, मैं बोलूँगा डिफिकल्ट, मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट, ठीक है ना। यहाँ पे इतनी ज़्यादा चीज़ें चेंज हो गई हैं, जो पहले आपका एक्सपीरियंस था, जो हमारा भी एक्सपीरियंस था पहले का, वो भी थोड़ा डगमगा गया, क्योंकि चीज़ें यहाँ पे नई होती जा रही है। तो हम भी अपने आप को यहाँ पे ट्रेन कर रहे हैं, यहाँ पे नई चीज़ें सीख रहे हैं, तो आपको भी सीख के समझ के काम करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो बात हमने कर ली इन चीज़ों की। लेवल्स आपको चाहिए तो डेली बेसिस पे आपको यहाँ पे लेवल्स मिल जाएंगे। अब हम बात करेंगे और चीज़ों की यहाँ पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है डिप कैसे बाय करना है। अब मैं बताता हूँ यहाँ पे देखो, ये एक इन्फ्लुएंसर है, मैं इनको नहीं जानता हूँ, ये ट्वीट मेरे सामने आया तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इनके चार्ट के हिसाब से रेंडर यहाँ पे फाइनल बाइंग जोन जो इन्होंने दे रखा है वो टू डॉलर्स के अराउंड है। आपका अगर जैसे रेंडर मिस हुआ था, अब लोगों के पास पैसा है, कुछ लोगों के पास पैसा है डिप बाई करने के लिए, चाहे छोटा ही पार्ट ऑफ पोर्टफोलियो का, वो यहाँ पे बाई भी करना चाहते हैं। अब वो क्या कर रहे हैं, ऐसे ट्वीट्स देख के वेट कर रहे हैं दो डॉलर का। तो चीज़ कितनी गिरी हुई है पहले रेंडर देख लेते हैं, and it is around fifty percent. And दो डॉलर का जो आपका टारगेट है, जो ये मैडम बोल रही हैं, मैडम है या सर है हमें पता नहीं है, वैसे हो सकता है सर भी हो मैडम की फ़ोटो, ठीक है। सो यहाँ पे 84% का डिप है। Is it possible? Can be possible, but यहाँ पे अगर आपको चीज़ पसंद ही थी, यहाँ पे आप चौदह डॉलर पे बुलिश ही थे, तो आपको यहाँ पे छः सात डॉलर से दो डॉलर का वेट करना चाहिए। ऐसा ही वेट काफ़ी सारे लोगों ने काफ़ी बार किया है यहाँ पे मार्केट में। एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ अपनी, सिर्फ एक आपको सलाह नहीं दे रहा हूँ, आपका अपना, अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर कर रहा हूँ, राइट। सो यहाँ पे लास्ट टाइम लोगों के ऑर्डर यहाँ थे 1.87 पे, ये रिवर्स कहाँ से हो गया 3.44 से। जब यहाँ से गिरा था तो लोगों के ऑर्डर कहाँ थे, यहाँ थे पॉइंट नाइन वन पे। रिवर्स कहाँ से हो गया 1.51 से। तो जहाँ भी आपको लगता है ना बॉटम है, उससे थोड़ा सा ऊपर तक स्प्रेड ऑर्डर लगा के बाइंग करो अपने फेवरेट ऑल्ट कॉइन की, whichever alt coin you like, you can place some orders. Support resistance का ऑब्वियसली गेम आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो आपने बहुत ज़्यादा गलती कर रखी है अपनी crypto जर्नी में। पीछे तीन चार महीने इतने स्लो थे, सब कुछ सीख सकते थे, आपने इसे नहीं सीखा तो अब क्या, आप हर चार्ट का सपोर्ट रेजिस्टेंस तो मैं कैसे दूँ आपको, है ना। बट आपको कोई ना कोई ज़रूर देगा इन्फ्लुएंसर, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत सारे कॉइन्स की बात करते हैं, चार्ट शेयर करते हैं, उनको यूज़ करो। अगर अभी भी आपने नहीं किया तो अब बात करेंगे बीटीसी की, मेन गेम। बीटीसी तो इतना गिरा ही नहीं है, अब बीटीसी की बात करते हैं अगर तो यहाँ पे 58 का मार्क है जो, उसकी बात करेंगे। डेली में टाइम फ्रेम में चार्ट देख रहा हूँ। सो अभी हम देखेंगे यहाँ पे बीटीसी यहाँ से बुल रन चालू हुआ था। So this was the point and ये है शायद अठारह बीस हज़ार डॉलर राइट सो अब लोग बोल रहे हैं बियर मार्केट बियर मार्केट नहीं है, ठीक है? तो ये एक वॉश ऑफ है जिसकी आपको आदत डाल लेनी चाहिए। पहले भी बहुत बार हुआ है, मैंने आपको सोलाना के चार्ट पर दिखा दिया है। तो वर्स्ट के सिनेरियो डम्प्स कहाँ तक आए हैं बीटीसी में? ट्वेंटी वन परसेंट ठीक है? यहाँ पे देखते हैं कितना डंप है, ट्वेंटी परसेंट। नंबर को देखना, ध्यान में रखना, फिर दिखाता हूँ कि क्या हो सकता है यहाँ वर्स्ट के सिनेरियो। ट्वेंटी वन परसेंट और एक ये डंप था, ये जो ईटीएफ वाला डंप है, ठीक है। ईटीएफ वाला डंप तो काफ़ी क्रेजी डंप होना चाहिए था क्योंकि यहाँ पे लॉन्ग्स इतनी ज़्यादा खुली थी। ये भी समवॉट अराउंड ट्वेंटी टू परसेंट के नियर था। दोबारा देख लेते हैं this dump. So this is twenty one percent. Recent dump जो आया, जहाँ पे एक नया ऑल टाइम हाई बना के टैप किया और फिर हमने यहाँ पे टैप किया कितने डॉलर्स को, छप्पन हज़ार नौ सौ डॉलर को। अब एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, यहाँ कितना डंप आया, ट्वेंटी टू परसेंट डंप आया। तो अब क्या ट्वेंटी टू, ट्वेंटी परसेंट डंप आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। लेट्स सी. सो यहाँ से twenty two percent will be somewhat around fifty five thousand seven hundred. अब यहाँ पे आर्ग्यूमेंट क्या है मेरी तरफ से कि यहाँ पे एक बार तो ये हो चुका है, ज़रूरी नहीं है दोबारा होगा, बट हाँ जो पास डेटा बताता है, जो 58, 57 के लोग बातें कर रहे हैं, उनको हम चैलेंज नहीं करेंगे इस बार मार्केट में। To be smart, I will say to be smart. एक और चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक बुल फ्लैग था, है ना, और जब भी एक बुल फ्लैग के ऊपर रीटेस्ट अगर फेल हो जाता है, अभी भी देखोगे तो रीटेस्ट में ही चल रहा है। अगर कोई बोले कि मेरी ट्रेंड लाइन गलत है तो आप मुझे करेक्ट कर देना भाई, ठीक है। और थोड़ा चलो इसको करेक्ट करते हैं, मे बी थोड़ा सा अनबायस होने की कोशिश करते हैं, इसको करते हैं डिलीट एंड लेट्स सी कि क्या यहाँ हो रहा है एग्जैक्टली। थोड़ा सा ऊपर करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। ये देखो यहाँ काउंट होगी, ये क्लोजिंग हमें मिल रही है। अभी कितने कैंडल से एक भी क्लोजिंग नहीं मिली थी। ये क्लोजिंग बहुत खतरनाक होने वाली है अगले सत्रह घंटे में। इसके ऊपर क्लोज हो जाएगा तो well and good, which is sixty five thousand eight hundred, इसके ऊपर क्लोज हो जाएगा तो we are still safe. Else फिर यहाँ का एक लेवल मुझे दिखता है सीधा सीधा सिक्सटी फोर थाउजेंड का, एंड फिर ये बॉक्स तो है ही जहाँ पे लास्ट बॉटम था। तो कैपिचुलेशन यहाँ पे थी, कैपिचुलेशन यहाँ पे भी आ सकती है, but this is gonna be very quick क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी ऑल्ट कॉइन्स में बहुत ब्लीडिंग हो गई है, राइट। तो अपने ऑर्डर सेट करके रखो अगर आपके पास पैसा है, और नहीं है पैसा आपके पास तो क्या ऑप्शन है आपके पास, बेच दोगे नुकसान में, ख़त्म बुल रन। ख़त्म नहीं हुआ बुल रन भाई, ये हो चुका है पास्ट में भी, ये मैं आपको दिखा सकता हूँ, बता सकता हूँ, बता दिया मैंने आपको, दिखा भी दिया। डिसीजन लेना आपका काम है, आपका हार्ड अर्न मनी, आपको लग रहा है आप बहुत ज़्यादा ओवर इन्वेस्टेड हो, आपको नुकसान लेना नहीं चाहिए, इट्स टोटली योर कॉल, बट यहाँ पे पहले भी हो चुका है ये सब कुछ, कुछ गलत नहीं दिखाया आपको, चार्ट दिखाया है, सोलाना का चार्ट दिखाया है, और कोई चार्ट भी देख सकते हो। चलो एक और चार्ट देख लेते हैं, कोई किसी भी टॉप गेनर का देख, ए एक्स एस का देख लेते हैं। सोलाना तो is one of my favourite coins, but A X S की तो मैं बात ही नहीं करता हूँ, तो फेवरेट कॉइन्स भी नहीं है, तो वहाँ पे तो आपको नहीं लगेगा कि आई एम बीइंग बाइस्ड। तो बात कर लेते हैं। ये देखो बनाया भी हुआ है भाई, कर रखा है ऑलरेडी आपके लिए शेयर, 59%, 51%, ठीक है, उसके बाद 60%, उसके बाद 51%, एंड ये देखो, ये देखो मेगा डंप देखो 77%, 77% का डंप है ये। तो यहाँ पे, यहाँ से यहाँ आ चुके हैं हम कहीं ना कहीं, ठीक है। और उसके बाद साइडवेज मार्केट चली और लोगों ने शॉर्ट खोले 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 खोले, फिर देखो क्या हुआ। और टाइम देखो मार्केट का, टाइमिंग देखो, मई जून, मई जून, मई जून भाई, मई जून, जून में ही है हम, ठीक है। तो ये पहले भी हो चुका है, जितने चार्ट देखोगे ना उतनी जगह ये चीज़ मिल जाएगी, बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, ये हो चुका है पहले भी। मैंने क्या गलती करी थी, मैं घबरा के निकल गया था, आई हेटेड द मार्केट, मुझे लगा कि crypto बहुत गलत स्पेस है, crypto एक स्कैम है। crypto गलत नहीं था, मैं गलत था, मेरी स्ट्रैटेजी गलत थी, मेरा रिस्क मैनेजमेंट गलत था, मैं था ग्रीडी, ठीक है। crypto गलत स्पेस नहीं है, मेरा काम गलत था। वो चीज़ फिर मैंने सीखी, उसको समझी और बहुत ज़्यादा मेहनत करी, फिर हमें यहाँ पे अब चीज़ें समझ आ रही हैं और यहाँ पे डर नहीं लग रहा है। डर क्यों नहीं लग रहा है, बर्बाद में क्यों नहीं हुआ, मैंने आपको बता दिया है कि मुझे पता है कि मैंने crypto में कितना पैसा लगा रखा है, ओवर इन्वेस्टेड नहीं हूँ मैं किसी भी जगह पे, ठीक है। सो यहाँ पे बात करते हैं अब हम फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की। बीटीसी का मैंने आपको बता दिया, अनबायस्ड रिसर्च है मेरी, अनबायस्ड, ठीक है ना। अब यहाँ पे वन आवर टाइम फ्रेम में देखेंगे अगर चीज़ों को, छोटे टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ E M A two hundred से रिजेक्ट हो रहे हैं हम। सिंपल सा फंडा है भाई, सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग कराओ फोर आवर टाइम फ्रेम की दो तीन, और फिर यहाँ पे रिलीफ बाउंस मिलेगा तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। और मैंने आपको दो तीन लेवल बता दिए हैं अनबायस्ड होके, मैं किसी को यहाँ पे चैलेंज नहीं करने आया हूँ कि ये क्या बोल रहा है फिफ्टी एट, ये क्या बोल रहा है sixty, everything is on the chart bro, everything is on the chart, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे बात करते करते में बीटीसी में थोड़ा बहुत पंप आया है, जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है वी आर गुड, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो सिक्सटी फोर फाइव हंड्रेड वाला जो लेवल है ये मैंने मार्क कर रखा था। जो मैं लेवल्स मार्क करता हूँ ना, बहुत सारे लोग पूछते हैं कैसे करते हो, बहुत सारी चीज़ों का मिक्सअप होता है, तो आप वो लेवल्स धीरे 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 यूज़ करना सीख जाओगे, जाके फॉलो करो। कोई लॉन्ग शॉर्ट सिग्नल किसी को नहीं दे रहा हूँ मैं, करना भी मत, ठीक है, क्योंकि सिर्फ एक किसी से लेवल लेके लॉन्ग शॉर्ट नहीं होता, आपको अपनी जर्नी में सीख के सब कुछ करना पड़ता है। सो बीटीसी का मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगर वैसे तो एक चीज़ मेरे को लगती है कि यहाँ पे एक बार प्ले आउट हो चुका है, है ना, twenty two point five seven percent dump. अगर दोबारा प्ले आउट हो गया, अगर हो गया दोबारा प्ले आउट, मतलब चांसेस तो हम हर चीज़ के रखेंगे, तो यहाँ पे तो बिल्कुल लोग अनाउंस कर देंगे कि the bull run is over, because एक यहाँ पे डबल टॉप पैटर्न बनता दिखेगा, उसके बाद यहाँ E M A two hundred के नीचे क्लोजिंग दिखेगी, एंड यहाँ पे लोग बोल देंगे it is over, but it is fine thing, मतलब ये पहले भी हो चुका है, राइट, ऐसा पहले भी हो चुका है, और ये भी तो हो सकता है एक बाउंस मिले हमें पहले और फिर हम दोबारा आए और यहाँ ट्रेंड लाइन के ऊपर घूमते रहे, तो वो एक अच्छा गुड केस सिनेरियो होगा, क्योंकि ऑल्ट कॉइन्स में बहुत कुछ ज़्यादा मैं देख रहा हूँ बचा नहीं है, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बर्बादी जो है हो चुकी है। पर्सनली टॉकिंग अबाउट डिप्स, मेरे पास अब मेरे पोर्टफोलियो का सिर्फ पंद्रह ही परसेंट बचा, क्योंकि आज भी मैंने डिप बाई करी, परसों भी करी थी, राइट। मैं इतनी ट्रेडिंग करता हूँ उससे भी पैसा बनता है, ठीक है। और बीच में हमने मीम कॉइन ट्रेड करे, उससे भी पैसा बना। और मैंने अपने ग्रुप में बोला भी था कि ये वाला जो ये जब लास्ट वाला डंप था ना, इससे जो रिकवरी आई थी उसमें मैंने प्रॉफिट बुक करके प्रॉफिट होल्ड कर लिया था। मुझे पैसा रखना हाथ में पसंद है, ठीक है। यहाँ पे लोग क्या करते हैं, अब आपको सोच में लग रहा है इस इस पार्ट में मार्केट में सोच में लग रहा है, ये एक लर्निंग वीडियो है, एक्सपीरियंस वीडियो है, ठीक है। आपको बहुत सारे लोग बता देंगे आके ये खरीद लेना वो खरीद लेना, आप खुद से काम करोगे ना तभी आप पैसा कमाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे आपको वैल्यू पता लग रही है स्टेबल्स की, यहाँ पे पैसों पैसों की वैल्यू पता लग रही है आपको, रिस्क मैनेजमेंट की वैल्यू पता लग रही है। बट ये पार्ट आते ही ना सब भूल जाते हैं। मैं इस पार्ट में भी रखता हूँ भाई स्टेबल साथ में। मेरी सोच ये नहीं कहती कि अब ऊपर जा रहा है अब क्या स्टेबल रखूँगा, सारे ही पैसों से कमाना, नहीं कमाना सारे पैसों से भाई, नहीं कमाना। मैं हमेशा बोलता हूँ, मैं तो अपने हाथ में हमेशा पैसे रखने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं किसी दिन ओवर इन्वेस्ट हो जाता हूँ मार्केट में तो कोशिश करता हूँ निकाल लेता हूँ पैसा प्रॉफिट बुक करके, चाहे मेरा कितना भी प्रॉफिट हो सके, मैं पैसा नहीं छोड़ता मार्केट में। मुझे आदत है, मेरे पास अगर दस रुपये हैं, ठीक है, अगर मेरे पास दस रुपये हैं या दस हज़ार डॉलर हैं या दस डॉलर हैं, तो मैं छः डॉलर से बुल रन में कमा लूँगा, चार डॉलर हाथ में ही रखा रहूँगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब मौका मिले निकाल लो, सेफ चलोगे, हो सकता है किसी से कम कमा लो, पर कमाओगे ज़रूर। कमाने पे फोकस करो, ज़्यादा कम के कोई फ़र्क है नहीं। अब यहाँ बात करेंगे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की, जो कि हो चुका है यहाँ ख़राब, सेवेंटी फोर परसेंट पे ग्रीड आ रही है यहाँ पे crypto रैंक पे। कॉइन मार्केट कैप पे कोई बता रहा था कम आ रही है, कॉइन मार्केट कैप देख लेते हैं। कॉइन मार्केट कैप पे आ, लोग बोल रहे थे कि 55 परसेंट पे, this is still fine, but कई कई जगह पे ये ख़राब आ रही है, राइट। तो यहाँ पे ग्रीड है या फियर है, मैं अभी यहाँ पे बात करता हूँ अपने एक टूल के through which is Hyblock Capital. This is a paid tool, आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं almost in every video I update about this. तो सौ डेढ़ सौ डॉलर महीने का, अगर आपकी ट्रेडिंग कैपिटल इतनी है, आपका ट्रेडिंग इतना, और सिर्फ इससे ना मैं आपको बता देता हूँ, बहुत सारे लोग आजकल नए नए बंदे <laughs> लिक्विडेशन लेवल्स यूज़ करने लग गए हैं देख के कि भाई इनका सक्सेस रेट बढ़ी है लिक्विडेशन, तो लिक्विडेशन लेवल से भी नुकसान हो जाता है स्टार्टिंग में। वो जो लेवल मार्क करके देते हैं ना वो आता ही नहीं है। बहत्तर हज़ार पे पाँच बिलियन डॉलर, बहत्तर हज़ार पे पाँच बिलियन डॉलर, उस बात को दो तीन महीने हुआ आए नहीं बहत्तर हज़ार डॉलर। हमें पता है भाई इसको कैसे स्टडी करना है, हर चीज़ पहले नुकसान देती है। कोई इंडिकेटर ले लो, कोई टूल ले लो, ऐसे नहीं होता कि टूल ले लिया भगवान बन गए। टाइम लगता है चीज़ों को समझने में, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसके अलावा सेटअप भी होता है अपना, राइट। तो ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक रेशियो है ये, ये number of shorts and longs नहीं है। टोटल शॉर्ट लिक्विडेशन का जो रेशियो है वो सत्रह है, और सत्रह के अगेंस्ट में एक तरह से दो लॉन्ग बैठी हैं। तो मार्केट मेकर को यहाँ पे मार्केट को पंप करके फायदा है, बट यहाँ पे पंप क्यों नहीं हो रहा है इसका भी एक रीजन बताऊंगा मैं आपको। अब यहाँ पे हीट मैप लोग तीन महीने वाला जो शेयर कर रहे हैं आपके साथ, seventy three thousand two hundred, seventy two thousand पे शेयर कर रहे हैं लिक्विडेशन, राइट, आपके साथ। तो फिर वन मंथ वाला देख लेते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कि मार्केट में हो क्या रहा है। आप जो चीज़ें देखते हो, जो लिक्विडेशन लेवल देखते हो, उसको देखना है कितना ट्रस्ट करना है कितना नहीं करना। मंथली का देख लो आप, ठीक है, मैं मंथली का कमी शेयर करता हूँ। सो यहाँ पे seventy two thousand three hundred, काफ़ी लोगों ने आपको बोला होगा कि यहाँ पे ten billion twenty billion dollar की लिक्विडेशन हो जाएगी, बट अगर आप छोटे टाइम फ्रेम्स पे जाते हो, अगर हम यहाँ पे और छोटे टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं तो कहानी यहाँ पे भी चलती है भाई। अप एंड डाउन जो होगा, शॉर्ट टर्म प्राइस एक्शन जो होगा वो छोटे टाइम फ्रेम से होगा। छोटे टाइम फ्रेम पे देखो क्या हो रहा है, छोटे टाइम फ्रेम पे तो यहीं पे लिक्विडेट हो जाएंगे लोग, ठीक है ना। और ये लॉन्ग शॉर्ट की गेम है, ये चलती रहेगी, दिखाता हूँ आपको। जो येलो जोन होता है ना, येलो जोन, इसमें होती है सबसे ज़्यादा लिक्विडेशन, ठीक है। यहाँ पे अभी भी आ गई, दोबारा आ गई सिक्सटी फोर थाउजेंड पे, क्योंकि लॉन्ग कर रहे हैं लोग इस मूव को, तो हो सकता है इनको वाइप ऑफ करके दोबारा यहाँ जाए सिक्सटी सेवन, सिक्स फिफ्टी पे, और ये मोर ऑफ साइडवेज मार्केट बन जाएगी। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप कहीं भी फंसो ना, ठीक है। तो आपको कोई ऐड नहीं देखनी पड़ रही वीडियो में, कोई भी किसी प्रकार की पेड मार्केटिंग नहीं हो रही, सिर्फ और सिर्फ प्योर डेटा शेयर हो रहा है, तो लाइक ज़रूर करना वीडियो को। सो यहाँ पे अब बात करते हैं मार्केट मेकर का क्या गेम है, वो क्यों लिक्विडेट करता है, मैंने काफ़ी बार समझाया हुआ वीडियोस में, ठीक है। अब मार्केट मेकर को भी बीट करने लोग आ गए हैं यहाँ पे। कौन आ गए? ईटीएफ इशूअर्स। मार्केट मेकर क्या करेगा, बाय कर देगा दबा के bitcoin, उसको पता है कि यहाँ ऊपर चले जाएगा bitcoin का प्राइस, और जो शॉर्ट वाले हैं वो लिक्विडेट हो जाएंगे, मुझे फ़ायदा हो जाएगा। कैसे फ़ायदा हो जाएगा, इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, समझाऊंगा। बट यहाँ पे एक चीज़ समझो कि मार्केट मेकर तो चाह रहा है कि मैं खरीद लूँ, ठीक है, और लोगों को लिक्विडेट कर दूँ, यहाँ टक्कर मार दूँ या यहाँ टक्कर मार दूँ नीचे, पर मार्केट मेकर की पूरी मर्जी नहीं चल रही है। कभी कभी मैंने अपने देखो सेटअप पे भी लिखा है, मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, ये रहा सेटअप लेवल्स फॉर टुडे। मैंने टेलीग्राम में लिखा है कि मेरा सेटअप भी दस में से आठ बार सही होता है, दो बार गलत हो जाता है, दो बार क्योंकि यहाँ पे धोखा दे देता है ब्लैक रॉक। ब्लैक रॉक तो चलो फिर भी बाइंग कर रहा है bitcoin की, बट यहाँ पे ग्रे स्केल को देखोगे तो ग्रे स्केल लगातार सेलिंग कर रहा है bitcoin की। देखो सत्रह घंटे पहले फाइव थर्टी नाइन bitcoin बेच दिए इन्होंने, ठीक है, कॉइन बेस में डाल दिए फोर ट्वेंटी टू bitcoin. यहाँ पे देखो फिर एक एड्रेस में बेच दिया सात सौ bitcoin, सत्रह घंटे पहले इतना bitcoin उन्होंने बेचा है, फाइव फोर्टी नाइन bitcoin. ऐसे आउटफ्लो भी हो रहा है मार्केट में। तो ये एक्चुअली मार्केट मेकर को डिफीट कर रहे हैं, एंड मार्केट मेकर यहाँ पे पूरा गेम प्ले नहीं कर पा रहा, तो मार्केट होती जा रही है डिफिकल्ट, आपको यहाँ पे रेडी होना पड़ेगा। सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दी आपके फ़ायदे की, ठीक है ना। ये कोई वो वीडियो नहीं है आओ ये कॉइन ले लो वो कॉइन ले लो, वो बात तो हम करेंगे आपके साथ। जब ब्रेकआउट्स आएंगे तो मेरे से ज़्यादा ब्रेकआउट भी आपको कोई नहीं देगा, ठीक है। बट आपको जो चीज़ें समझनी है ना, सीखनी है, वो यही सब अच्छा समय है। ये पैसे पूरे निकालने की बात मत करना, कहीं पता लगे आपका पोर्टफोलियो लेवल पे जा रहा है और वहीं से निकाल दे, वहीं से बुल रन चालू हो जाएगा, ठीक है। हाँ, ओवर इन्वेस्टेड हो तो थोड़ा सा बाहर आ जाना, ओवर इन्वेस्टेड हो आपको लग रहा है नहीं यार इतना पैसा नहीं लगाना चाहिए था crypto में, मेरे को ओवर इन्वेस्टेड हूँ मैं, मेरे को इतना पैसा लगाना ही नहीं है, तो बिल्कुल आपका चॉइस है, सही कर रहे हो आप, कर सकते हो। एक चीज़ मत करना, बार बार बोल रहा हूँ, टू थ्री एक्स पे यहाँ से लॉन्ग करके बुल रन तक होल्ड करने की कोशिश मत करना। किस्मत रही तो कमा लोगे, और किस्मत से नहीं कमाया जाता पैसा, मेहनत से कमाया जाता है। किस्मत से तो मिलता है गिफ्ट, और गिफ्ट ज़िंदगी बार बार देती नहीं है, मेहनत से ही करा जाएगा सब कुछ, ठीक है। बर्बाद कौन होगा समझा दिया है, पास्ट दिखा दिया आपको किंग ऑल्ट कॉइन्स का कि किसने भी, जिसने भी पैसा कमाया है, ईजी नहीं कमाया मार्केट में। ये फेज पहले भी आया, मैंने अपना एक्सपीरियंस भी बताया, मैंने क्या गलती करी, वो गलती मत करना। डिप आपको बता दिया कैसे बाइंग करनी है, आपको जो वर्स्ट केस लगता है किसी कॉइन के लिए, वहाँ तक आप लिमिट ऑर्डर्स लगा दो, आपको एग्जैक्ट उस पॉइंट पे खरीदने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कल भी बाइंग करी है, मैंने आज भी बाइंग करी है। लास्ट मेरे पास एक अमाउंट है, उस पर मैं बाइंग करूँगा और उसके बाद भाई बोल दूंगा राम राम मार्केट को। उसके बाद एक bitcoin है जो आपको बताया था थर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर्स पे एक हैवी एंट्री है, कोशिश करूँगा उसको नहीं डाइल्यूट करूँ अभी तो फिलहाल, और फिर अपना हाथ फिर हाथ रख के बैठ जाऊँगा, क्योंकि मुझे जब लगा चीज़ अंडर वैल्यूड है, मुझे जब लगा इस चीज़ का फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, मैंने बाय कर ली। उसके बाद वो थोड़ी और सस्ती होगी तो जो मुझसे सस्ती खरीद लेगा उसकी किस्मत, भाई मेरी किस्मत जो है वो उतने पे ही खरीदने की थी, ठीक है। मेरी एनालिसिस वहीं तक मेरा साथ दिया, मैं वहाँ पे खरीद के बैठ जाऊँगा क्योंकि मेरे को भरोसा है कि आगे बुल रन है। अगर आपको भरोसा ही नहीं है आगे बुल रन है तो ऐसा कुछ भी मत करना भाई, अपने भरोसे पे काम करो। वर्स्ट के सिनेरियो बीटीसी के लिए बता दिया है, जो लोग 58, 57, 56 बोल रहे हैं वो हो सकता है कि नहीं हो सकता, चांसेस बन सकते हैं, right, but it is gonna be very very quick. आपको बता दिया the value of money in your hand, कैसे वैल्यू रखनी है। अगली बार पंप में भी मत भूलना, डंप में तो सब बात करते हैं इन चीज़ों की, पंप में भी मत भूलना। अगली बुलिश न्यूज़ जो है इथीरियम ईटीएफ के लिए, उसके लिए अच्छा है समहाउ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लीवरेज तो आपको लेगा ही नहीं, मेरे को लग रहा है रिटेल तो गायब हो जाएगी, वॉश ऑफ हो चुका है काफ़ी ज़्यादा। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स ढंग से नहीं चल रहा है कई वेबसाइट्स पे, कई वेबसाइट पे 56 पे आ गए, 40 पे दिखे, 34 पे दिखे तो समझ जाना बॉटम इन हो गया। जनरली वहाँ पे बॉटम इन हो जाता है। ग्रीड ज़्यादा मार्केट में बची नहीं है, ग्रीड बची है शॉर्टर्स में, लॉन्ग्स में ग्रीड बची नहीं है। This was a very important video. आपने अगर पेशेंस के साथ एंड तक देखी है तो आपको ये वीडियो लाखों करोड़ों का फ़ायदा तो नहीं देगी, बट आपको देगा ये एक्सपीरियंस, आपको देगी एक लर्निंग। और ये लॉन्ग टर्म में, आज नहीं 5 साल 10 साल कभी भी इस चीज़ को यूज़ करके देख लेना, आपको फ़ायदा देगी। तो मिलेंगे दोबारा नई वीडियो, नई कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के साथ। ब्लॉग व्लॉग पे समय चाहे कैसा भी हो, मुझे पता है आज, आज व्यूज़ नहीं आएंगे, आज लाइक नहीं आएंगे, पर मैं आपके लिए यहाँ पर रोज़ आऊँगा, क्योंकि मुझे पता है आज जो लोग मेरे साथ यहाँ पे जुड़े हुए हैं ना, सबसे ज़्यादा फ़ायदा वही बनाएंगे। जब भीड़ जुड़ेगी तो भीड़ में कुछ नहीं होगा, आप लोग कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पे इतना पेशेंस दे रहे हो तो समय अच्छा भी आएगा। And this is not the end of the bull market, हमने ये पहले भी देखा है, this is part of market. और जो चीज़ मैंने गलती करी, हाथ जोड़ के आपसे विनती कर रहा हूँ, कोशिश मत करो बिलियनियर बनने की, कोशिश मत करो कि टू थ्री एक्स पे कर देता हूँ क्या कर लेगी मार्केट। मार्केट कुछ ऐसा कर देगी कि आपको जितना भी पैसा आप लगा पाओ कोशिश कर लेना, आप बचा नहीं पाओगे अपनी पोजीशन को। ये मेरे साथ हो रखा है, मेरा सारा भ्रम, मेरा सारा वहम एक रात में टूटा था, आपका भी एक दो घंटे के अंदर टूट जाएगा दोस्तों। मिलते हैं दोबारा, सी you again.